दुनिया में दो टाइप के लोग होते हैं। पहले वो जो खुद अपने हाथों में अपनी ज़िंदगी का रिमोट कंट्रोल पकड़ के रखते हैं तो दूसरे वो जो सब कुछ किस्मत के हवाले छोड़कर चैन की नींद सो जाते हैं। तो अगर तुम डेस्टिनी में यकीन रखते हो तो वेरी गुड, अपने ख्याल काफ़ी मिलते हैं। लेकिन अगर तुम ऑप्शन वन सिलेक्ट करते हो तो चलो टाइम आ गया है किस्मत के खेल की सच्चाई पता लगाने का। बारी है वीडियो सीरीज़ के फोर्थ पार्ट की, जिसमें इस बार फ़िल्म नहीं, पूरी की पूरी web series से आपका इंट्रो कराया जाएगा। सबसे बढ़िया बात, एक भी पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा और हाँ hindi dubbing में भी मिलेगा पूरा शो। Taqdeer जो ये web series है, ये एक सस्पेंस थ्रिलर क्राइम ड्रामा है, जो इंसान की चाबी ऊपर बैठा कोई और ही खिलाड़ी घुमाता है, इस बात को हंड्रेड परसेंट साबित कर देती है। कहानी Taqdeer नाम के एक मामूली से फ्रीजर Van ड्राइवर की है, जो अक्सर अपनी गाड़ी में मरे हुए लोगों का शरीर लेकर घूमता है। डेड बॉडीज को हॉस्पिटल से या फिर डायरेक्ट घर से कब्रिस्तान पहुँचाने की ज़िम्मेदारी अपने Taqdeer भाई संभालते हैं। बस समझ लो, ठीक दुनिया को अलविदा बोलने से पहले इंसान अपनी लास्ट ड्राइव इनके साथ ही करता है। अरे वो रोमांस वाला एंगल मत ढूंढो। एक बंदा वैन में बिल्कुल अकेला, वो भी डेड बॉडी के साथ। हॉरर है बॉस। लेकिन ट्विस्ट आता है जब अचानक एक दिन इनकी वैन में एक अननोन डेड बॉडी प्रकट हो जाती है। मतलब एक मरे हुए इंसान का शरीर जिसको ना तो Taqdeer लेने गए और ना ही कोई और उसको गाड़ी में रख के गया। अब ये डेड बॉडी आखिर है किसकी और इसकी मौत का रीजन क्या है, नेचुरल या फिर मर्डर? आखिर वो कौन सा सीक्रेट है जो किसी शैतान ने Taqdeer की वैन में हमेशा हमेशा के लिए दबाने की कोशिश की है? बस ठीक आपके और मेरी तरह Taqdeer के दिमाग में भी सेम टू सेम यही क्वेश्चंस घूमने लगते हैं। अब आगे दो रास्ते हैं इनके पास। पहला, सब कुछ चुपचाप भूल जाएँ और इस डेड बॉडी को किसी नदी में डुबो के या फिर कचरे के ढेर में छुपा के हमेशा हमेशा के लिए उसे अपना पीछा छुड़ा लें। दूसरा रास्ता काफ़ी मुश्किल है, जिसमें Taqdeer खुद इस डेड बॉडी की जगह पे लेट सकते हैं। सही समझे, इस मर्डर का मकसद पता लगा के असली किलर तक पहुँचने की कोशिश, जिसमें खून की नदियाँ बहने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब एक और मज़ेदार चीज तो मैं बताना ही भूल गई, Taqdeer साहब के फोन पे एक धमकी वाला कॉल भी आता है जब जब वो इस बॉडी से पीछा छुड़ाने की कोशिश करते हैं। फोन के पीछे कौन है, कहाँ से बोल रहा है, इसका कोई आइडिया नहीं है। लेकिन मकसद सिर्फ़ एक, Taqdeer को डरा धमका के उस बॉडी के पास रखना, ये इंश्योर करना कि वो गायब ना हो जाए। इसी कहानी का एक दूसरा साइड भी है जिसका डायरेक्ट कनेक्शन मीडिया इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है। एक मशहूर टीवी चैनल की फेमस रेप्यूटेड जर्नलिस्ट रातों रात गायब हो गई है। बस इन्फॉर्मेशन इतनी सी कि लास्ट टाइम ये एक ऐसी लड़की से मिलने गई थी जिसका रेप किसी बड़े पॉलिटिशियन के साथ जुड़े हुए पावरफुल शैतान ने किया था। बस रिपोर्टर मैडम उस सच को टीवी पे लाना चाहती थी। अब ये Taqdeer की वैन में मौजूद डेड बॉडी का इस रिपोर्टर वाले केस से क्या कनेक्शन है? क्या लगता है Taqdeer इस डेड बॉडी का सच ढूँढने की कोशिश करेंगे या फिर मौका मिलते ही पीछा छुड़ाया जाएगा? और सबसे ज़रूरी सवाल, ये मरा हुआ इंसान Taqdeer के पास ही क्यों पहुँच गया? सिर्फ़ कोइंसिडेंस या फिर किस्मत का खेल जिसके पीछे कोई बड़ा प्लान छुपा हुआ है? देखो, क्राइम शोज तुमने बहुत सारे देखे होंगे, हॉलीवुड, बॉलीवुड, हर जगह सस्पेंस थ्रिलर की भरमार है। लेकिन Taqdeer स्पेशल है क्योंकि पूरे आठ एपिसोड के सफ़र में ठीक लास्ट मिनट पे पूरी कहानी का सच बाहर आता है। उससे पहले हर मोमेंट पे शो की राइटिंग तुम्हारे दिमाग के साथ बड़ी चालाकी से खेल जाती है। कभी इस पे शक होता है तो कभी उस पे, लेकिन असली सच्चाई एकदम अनप्रिडिक्टेबल, आँखों से बिल्कुल दूर। ये उस टाइप की web series है जिसमें असली हीरो कोई एक्टर नहीं, उसकी कहानी है। एक कहानी के अंदर दूसरी कहानी और दूसरी के अंदर तीसरी, और लास्ट में उन सबको आपस में जोड़ना, डायरेक्टर साहब आपको सल्यूट। और पता सबसे कमाल की चीज क्या, ये Taqdeer शो ओरिजिनली बंगाली लैंग्वेज में शूट हुआ है, लेकिन जो इसकी hindi dubbing है वो एकदम परफेक्ट है।
मतलब ना कोई फालतू कॉमेडी डायलॉग्स घुसाए गए हैं और ना ही जबरदस्ती उसमें ह्यूमर घुसाने की कोशिश की गई है। ओरिजिनल इमोशंस को जैसे का तैसा डबिंग में डाला गया है, तारीफ बनती है इस बात के लिए। And last but not the least, show की पूरी स्टार कास्ट एकदम जबरदस्त है। स्पेशली जो लीड एक्टर हैं चंचल चौधरी, वो स्क्रीन पर एक्टिंग नहीं कर रहे, वो कैरेक्टर को जी रहे हैं। मैं शर्त लगा सकती हूँ इस पूरे शो के खत्म होने के बाद आप आईएमडीबी पे जाके इस बंदे की बाकी फिल्मों के बारे में जरूर सर्च करोगे, क्योंकि एक शो में इनको देखकर मन नहीं भरेगा। अब देखो ज्यादा कुछ मैं बोल नहीं सकती वरना सीरीज देखने का पूरा मजा तुम लोगों का खराब हो जाएगा। अब बारी है खुद जाके शो का एपिसोड नंबर वन देखने की। कहाँ पे देखोगे? अपना mx player hundred percent free वाला देवता, इधर जाके शो को देख लेना, hindi dubbing में web series मिल जाएगी। बाकी कुछ लोग जो ओरिजिनल लैंग्वेज बंगाली में इसको एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तुम लोग जाना hoichoi नाम के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे। कल फिर से मिलूंगी वीडियो नंबर पांच के साथ। याद है ना, हर रोज एक नया वीडियो। घर बैठो, सेफ रहो। तुमको दुनिया घूमनी है, मैं घुमा दूंगी अपनी फिल्मों के साथ, बस खाना पीना तुम देख लेना, एंटरटेनमेंट की मेरी जिम्मेदारी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.